कहानी शुरू होती है दो शरारती बच्चों से। ये दोनों ही दोस्त हैं और क्लास फेलोज भी हैं। इनमें से एक का नाम है George और दूसरे का नाम है Harold. ये दोनों मिलकर कॉमिक्स बनाते हैं। George को कॉमिक लिखने बहुत अच्छे आते हैं, जबकि उसके लिए ड्राइंग Harold करता है। लेकिन उनका कॉमिक बनाना उनके principal को बिल्कुल पसंद नहीं था। उनके principal को तो ये दोनों भी नहीं पसंद थे, क्योंकि ये आए दिन शरारतें और pranks कर करके principal को तंग करके रखते थे और पूरा स्कूल सर पे उठा रखते थे। यानी सभी लोगों को तंग करते थे। चालाक तो ये दोनों इतने थे कि अपनी शरारत का कोई भी सुराग पीछे नहीं छोड़ते थे और इसी वजह से हर बार वो principal की पनिशमेंट से यानी सजा से बच जाया करते थे। इन दोनों ने ही मस्ती करने के लिए अपना ट्री हाउस बना रखा था, जहाँ वो हर रोज स्कूल के बाद जाके खूब शरारतें करते थे, खूब मस्ती करते थे और कॉमिक्स लिखते थे। उनकी कॉमिक बुक का सबसे मजेदार चैप्टर था Captain Underpants, जिसका मेन कैरेक्टर और कोई नहीं बल्कि उनका principal ही था, जो इनकी कॉमिक बुक की स्टोरीज में अपने आधे अधूरे कपड़ों में superhero की तरह काम करते थे। खैर, कहानी आगे बढ़ती है और हम देखते हैं कि एक दिन इनके स्कूल में एक साइंस एग्जीबिशन होता है। एक बहुत ही पढ़ाकू से बच्चे ने काफी सारे इन्वेंशंस की हुई थी, लेकिन उसकी इन्वेंशंस में उसकी बनाई हुई चीजों में किसी को भी इंटरेस्ट नहीं था। पूरा स्कूल बहुत ज्यादा बोर हो रहा था। तभी ये दोनों शरारती बच्चे क्या करते हैं, उसके टर्बो टॉयलेट में कोई खराबी कर देते हैं, जहाँ से सारे टिश्यू पेपर्स उड़ने लगते हैं और ऐसे यहाँ के सारे बच्चे मस्ती करने लग जाते हैं। यानी मतलब ये है कि वो सारा साइंस एग्जीबिशन खराब हो जाता है। अब जैसा हमें पहले पता है कि कोई भी शरारत करने के बाद ये दोनों बच्चे सबूत नहीं छोड़ते थे, पर इस बार कुछ गड़बड़ी हो गई थी, क्योंकि जिस लायक बच्चे ने बहुत से इन्वेंशंस किए हुए थे, बहुत से चीजें बनाई हुई थी, उसने एक टर्टल यानी एक कछुआ भी बनाया हुआ था जिसके अंदर कैमरा लगा था और इस कैमरा ने उनकी सारी हरकतें रिकॉर्ड कर ली थी। ऐसे इस मर्तबा वो दोनों फंस गए थे और principal तो इंतहा से ज्यादा खुश थे कि फाइनली पहली मर्तबा उन्हें कोई सबूत मिला था इन दोनों को सजा देने का। इसी सबूत के चलते वो इन दोनों को सजा देते हैं कि ये दोनों अब एक क्लास में नहीं बल्कि अलहदा अलहदा क्लास में रहेंगे, ऐसे ना मिलेंगे और ना ही शरारतें कर पाएंगे। इस बात से ये दोनों बच्चे बहुत ही ज्यादा उदास थे और वो सोचते हैं इसका तो कुछ करना ही पड़ेगा, ज्यादा से ज्यादा क्या कर सकते थे। वो यही सोचते हैं कि हम वो कैमरा चुरा कर सारी रिकॉर्डिंग ये डिलीट कर देते हैं, ऐसे ना किसी को पता चलेगा कि वो काम हमने किया था और ना ही principal हमें सजा दे पाएंगे। ये दोनों छुप छुपा के principal के ऑफिस तो पहुंच जाती हैं प्लान पूरा करने के लिए, पर principal शायद इनसे ज्यादा चालाक थे। उन्होंने वो कछुआ अपनी सॉक्स के अंदर छुपाया हुआ था। principal उनसे कहते हैं, देखो इसी के लिए आए थे ना तुम, लेकिन तुम्हें नहीं मिलेगा अब ये, मुझे तो तुम दोनों पे पहले से ही एतबार नहीं है, इसीलिए मैं इसे साथ ले लेकर घूमता हूँ। अब principal इन दोनों को चिढ़ाने के लिए इनके सामने ही उस लेटर पे साइन करने लगते हैं जिसमें हुक्म था कि ये दोनों अब अलग अलग क्लास में रहेंगे। इससे पहले कि principal उस पे साइन करते, यहाँ पर George जल्दी से अपनी उस रिंग से principal को hypnotize कर देता है जो उसके कॉर्नफ्लेक्स से निकली थी। ऐसे principal इन दोनों के कब्जे में आ जाते हैं, यानी principal hypnotize होने के बाद अब वही करेंगे जैसा ये दोनों चाहेंगे। इन दोनों ने तो एक्सपेक्ट भी नहीं किया था कि इस नकली रिंग से principal hypnotise भी हो सकते हैं। ये चीज़ उन्हें और भी मजा देती है। वो अपने principal को कभी बिल्ली, कभी मुर्गी, कभी बंदर तो कभी अपनी कॉमिक का हीरो बना देते हैं, यानी Captain Underpants, यानी इनकी कॉमिक की दुनिया का वो superhero जो आधे अधूरे कपड़ों में था। अब Captain Underpants बन के principal बाहर जाकर सभी लोगों को बहुत परेशान करता है और यहाँ इन दोनों बच्चों को ये मुश्किल आ जाती है कि अब तो वो इनके काबू में भी नहीं आ रहा था। उन्हें लग रहा था कि वो सच में एक superhero बन चुके हैं, इसीलिए वो एक बैलून गुरिल्ला के पीछे पड़ जाते हैं। वो समझते हैं कि ये असली गुरिल्ला है और इसे मारने के लिए वो एक बड़ी सी बिल्डिंग पे चढ़ जाते हैं। इस सब का नतीजा होना तो यही था कि वो बिल्डिंग से गिर जाते, लेकिन ऐसा करते ही कुछ बुरा नहीं होता। नीचे एक बैंक लूट रहा था और जब वो गिरते हैं तो डाकुओं के ऊपर गिर जाते हैं और ऐसे वो सच में एक superhero वाला काम कर गए थे, यानी उन्होंने एक चोरी होने से बचा ली थी। इससे पहले कि यहाँ लोगों का रश लग जाता, George और Harold जल्दी से उन्हें यहाँ से ले जाते हैं, ये कहते हुए कि ये तो हमारे दादा हैं, यानी ग्रैंडफादर हैं। ये लोग जैसे तैसे करके उन्हें अपने ट्री हाउस में लेकर आते हैं और यहाँ आकर काफी सारे उनके ऊपर एक्सपेरिमेंट करने के बाद उन दोनों को ये बात पता चलती है कि जब भी वो principal के ऊपर पानी डालेंगे तो principal होश में आ जाया करेंगे, यानी उनकी hypnotize से बाहर निकल जाएंगे। और जैसे ही वो चुटकी बजाया करेंगे तो principal दोबारा से hypnotize हो जाया करेंगे और इनकी बातें मानना शुरू हो जाएंगे। ये चीज तो काफी अच्छी थी, लेकिन खैर फिलहाल के लिए उन्हें principal से अपनी जान छुड़वानी थी। वो पहले principal को पानी डाल के होश में लेकर आते हैं, उनको अपने काबू से बाहर निकालते हैं और फिर फौरन ही बेहोश करके काफी मुश्किलों से स्केट बोर्ड के ऊपर रखकर इन्हें इनके घर छोड़ाते हैं। अब घर जाने पर वो देखते हैं कि principal के घर में तो कोई है ही नहीं, वो तो बिल्कुल अकेले हैं। और अब उन्हें समझ आता है कि इसीलिए principal इतने खड़ूस और इतने अजीब गरीब रहते हैं, उनकी लाइफ बहुत बोरिंग है। खैर कहानी आगे बढ़ती है और अगला दिन आ जाता है। हम George और Harold को स्कूल में देखते हैं, वो भी पार्टी ड्रेसेस में, क्योंकि अब तो उन्हें principal की कोई टेंशन ही नहीं थी। principal को वो जब भी चाहे अपने कब्जे में कर सकते थे। अब इनको ऐसे हुलिया में देखकर principal को तो गुस्सा आना ही था। वो इन दोनों को डांटने लग जाते हैं और साथ ही इन्हें लेटर भी देते हैं कि जाओ दोनों अलग अलग क्लासेस में बैठो। लेकिन इससे पहले कि ये बात कोई और सुन लेता, वो दोबारा से चुटकी बजाती है और फिर से principal को hypnotize करके अपने कब्जे में ले लेते हैं। अब तो वो principal से ज्यादा ही कुछ अजीब हरकतें करवा रहे थे, जैसा कि वो उससे कहते हैं कि आपको स्कूल की नैनी से दोस्ती कर लेनी चाहिए। अब इन दोनों बच्चों के कंट्रोल में ही ये principal एक पागल साइंस टीचर को भी हायर कर लेता है, पर इसे स्कूल में रखने की वजह से अब ये बच्चे बहुत परेशान थे। इस principal का नाम था पीपी। बच्चे सोचते हैं चलो एक दिन इनकी क्लास ले ही लेते हैं, अगले दिन हम principal को अपने कब्जे में लेकर इन्हें यहाँ से निकलवा देंगे। बस फिर क्या था, वो लोग तो अपनी क्लास में थे और क्लास में जाने से पहले वो principal को कह के जाते हैं कि आपने कुछ नहीं करना, बस आपने गुस्से में बैठे रहना है। principal उनके कहने के मुताबिक सब कुछ कर रहे थे कि उनके जाने के बाद principal को दिखती है यहाँ पे एक वाटर गन। उसको चलाते ही principal के ऊपर पानी गिर जाता है और पानी गिरने से वो वापस होश में आ जाती हैं। जबकि दूसरी तरफ यहाँ क्लास में प्रोफेसर सभी बच्चों से ऊट पटांग की बातें कर रहा था, जैसा कि उसे लगता था कि इस दुनिया में हंसी होनी ही नहीं चाहिए। वो सब बच्चों को एक दिमाग की फोटो दिखाता है और कहता है कि यहाँ पर जो पर्पल वाला हिस्सा है ना, इसी की वजह से लोग हंस पाते हैं और मैं एक ऐसी इन्वेंशन करना चाहता हूँ जिसकी मदद से इंसानों के अंदर से ये हिस्सा ही बाहर निकाल दिया जाए और फिर इस दुनिया में कोई ना हंसे, इस दुनिया में हंसी का नामो निशान भी ना रहे। ये सुनकर सारे बच्चे डर जाते हैं पर उससे पूछते हैं कि आप ऐसा क्यों चाहते हैं, लेकिन वो इसका जवाब नहीं देते। George और Harold को कुछ ना कुछ गड़बड़ी लग रही थी, वो इस मामले का पता चलाना चाहते थे, इसीलिए वो दोबारा principal के ऑफिस आते हैं। लेकिन यहाँ आके तो उन्हें पता चलता है कि principal होश में आ गए थे, पर क्या फर्क पड़ता था। एक चुटकी बजाने पर वो उसे दोबारा hypnotize करके उनसे साइंस टीचर की फाइल लेते हैं जिसके ऊपर उनका नाम लिखा हुआ था पॉपी पेंट। पॉपी पेंट्स, ये नाम तो काफी फनी था। वो दोनों ना सिर्फ इस नाम को एंजॉय करते हैं बल्कि इस नाम पर कॉमिक बुक्स भी बना देते हैं और अगली सुबह वो पूरे स्कूल में भी बांट देते हैं। अब अगले दिन ये साइंस टीचर पॉपी पेंट जब स्कूल आता है तो ये दोनों यानी George और Harold लड़कियों के भेस में उसके ऊपर खूब हंसते हैं। उनकी हंसी साइंस टीचर को गुस्सा दिला देती है और वो इन दोनों को जेल में बंद करके जैसे ही अगली क्लास में जाते हैं तो अगली क्लास में भी सारे लोग उन्हें देखकर हंस रहे थे। इन सारे बच्चों की हंसी की वजह उन्हें कॉमिक बुक मिल जाती है जिसपे अपना नाम पढ़ के उन्हें अपनी पुरानी लाइफ याद आई थी। वो एक बहुत ही जीनियस प्रोफेसर थे, इन्होंने बड़ी बड़ी इन्वेंशंस की थी और जब इन इन्वेंशंस के लिए उन्हें इनाम दिया जा रहा था तो बजाय इसके कि सारे उनकी तारीफ करते, सारे उनके नाम को लेकर वहाँ उनका मजाक उड़ा देते हैं, सारे उनके नाम को लेके बहुत हंसते हैं। यही वजह थी कि वो अपना नाम भी पूरा नहीं लिखते थे बल्कि सिर्फ पीपी लिखते थे और इसी वजह से वो सारे बच्चों की हंसी को भी खत्म करना चाहते थे ताकि आगे कोई कभी किसी पे हंस ना पाए और कभी किसी को बेइज्जती फील ना हो। अब गुस्से में ये साइंस टीचर वो कॉमिक बुक principal के पास ले जाते हैं, लेकिन principal तो खुद ही George और Harold के कंट्रोल में था, इसलिए वो इस कॉमिक बुक को हिस्ट्री बुक बताकर खुद ही पढ़ने लगे थे। इस सब के गुस्से में उन्हें एक आइडिया आता है। उन्हें याद आता है क्लास का वही लायक बच्चा जिसने बहुत सी इन्वेंशंस की थी। वो सोच लेते हैं कि और कोई नहीं बल्कि सिर्फ यही बच्चा मेरी मदद कर सकता है। इसी के चलते वो उस बच्चे को अपने प्लान में शामिल कर लेता है। उसका प्लान यही था कि वो सबके दिमाग में से हंसी वाला पार्ट निकाल देगा और ऐसे कोई किसी का मजाक नहीं उड़ा पाएगा। इस साइंस टीचर ने बच्चे पर एक्सपेरिमेंट करना शुरू कर दिए थे और एक्सपेरिमेंट करते हुए पता चलता है कि ये बच्चा भी उन्हीं की तरह है, इसके अंदर भी सेंस ऑफ ह्यूमर है ही नहीं, यानी वो भी कभी हंसा नहीं होगा। ये देखकर ये साइंस टीचर और भी ज्यादा खुश हो जाता है और वो सोचता है कि अगर ये बच्चा और मैं मिलकर काम करें तो हम बड़ी आसानी से इस दुनिया से हंसी को खत्म कर सकते हैं। दिखाया जाता है George और Harold को, जिन्होंने principal को hypnotize किए किए ही स्कूल में एक फन फेयर रखवा दिया है और इस फन फेयर में सभी बच्चे बहुत एंजॉय कर रहे थे। साथ ही साथ principal खुद भी इसको बहुत एंजॉय कर रहे थे और यहाँ अब वो इन दोनों के काबू से बाहर हो गए थे। दिन से रात हो जाती है, वो मस्ती करते करते थकता ही नहीं और तभी रात में अचानक बारिश होने पे पानी उनके जैसे ही सर पे गिरता है तो उन्हें होश आता है। वो वापस principal बन जाते हैं और principal बन के देखते हैं, ये मैं क्या कर रहा हूँ। अब वो आकर दोबारा George और Harold को डांटने वाले थे, लेकिन George और Harold भी उनके कुछ कहने से पहले अपना जादू इस्तेमाल करना चाहते थे, पर अब उनका चुटकी का जादू खत्म हो गया था, वो काम नहीं कर रहा था और इस तरह उन दोनों को अब अलहदा कर दिया जाता है। ये दोनों जहाँ भी इसी परेशानी में थे कि अचानक उनके शहर में वही टर्बो टॉयलेट आ जाता है जिसे George और Harold के बहुत ही लाइक क्लास फेलो ने बनाया था। उस साइंस टीचर ने इसका साइज बहुत बड़ा कर दिया था और इस टॉयलेट को ऐसा बना दिया था कि अब ये टॉयलेट पूरे शहर में तबाही मचाते हुए सभी लोगों की हंसी खींच लेता। जहाँ पूरा शहर ये सब कुछ देख रहा था, वहाँ George और Harold भी ये सब कुछ देखकर काफी परेशान थे। उसी दौरान principal इनके पास आते हैं। इन दोनों को कुछ और नहीं सोचता और ये दोबारा जैसे ही चुटकी बजाते हैं तो अब इनकी किस्मत काम कर जाती है। principal दोबारा इनके कब्जे में आ जाते हैं और वो दोनों इनको Captain Underpants बना देते हैं, यानी एक superhero बना देते हैं और उसे भेजते हैं साइंटिस्ट से लड़ने के लिए। ये principal बहुत जोश से उससे लड़ने के लिए जाते हैं, पर क्योंकि वो एक असल superhero नहीं थे इसीलिए साइंटिस्ट ने उन्हें पकड़ लिया था। George और Harold इतने बुरे नहीं थे कि वो अपने principal की जान को खतरे में देख सकते, इसीलिए वो खुद फौरन साइंस टीचर के पास जाते हैं और उनसे माफी मांगते हैं कि उन्होंने उनके नाम का मजाक बनाया था, बल्कि अब तो वो उनके नाम की तारीफ भी कर रहे थे, पर शायद अब इस सब का कोई फायदा नहीं रहा था। इस टीचर का गुस्सा कम होने को आ ही नहीं रहा था। वो इन दोनों को भी पकड़कर इनकी हंसी छीन लेता है और इनके दिमागों को छोटा छोटा कर देता है। लेकिन शायद साइंस टीचर के इस एक्सपेरिमेंट का उन दोनों पे ज्यादा असर ना होता, क्योंकि इन दोनों का सेंस ऑफ ह्यूमर बहुत ज्यादा था। दिमाग छोटा होने पर इन दोनों को वो हरकतें याद आती हैं जो हमेशा ये दोनों साथ मिलकर किया करते थे। वो हरकतें याद आने पर ये इतना हंसते हैं, इतना हंसते हैं कि साइंटिस्ट का बनाया हुआ टर्बो टॉयलेट ही पागल होकर खराब हो जाता है। ऐसे जिन जिन बच्चों की हंसी इस टर्बो टॉयलेट ने छीनी थी, उन सब की हंसी भी उन्हें वापस मिल जाती है। सारे बच्चे हंसने खेलने लगते हैं और इन सारे बच्चों को देखकर साइंस टीचर को और भी ज्यादा गुस्सा आ जाता है और अब वो अपनी एक ऐसी गन निकालता है जिससे चीजों को बड़ा या छोटा किया जा सकता था। इसी गन के जरिए वो George और Harold को पकड़ चुका था। इससे पहले वो यहाँ पे कोई और तबाही करता, हम देखते हैं कि principal एक नए superhero की तरह एक नई ताकत के साथ यहाँ एंट्री करते हैं। वो जल्दी से साइंस टीचर की उस गन को उठा लेते हैं और इससे साइंस टीचर पर ही वार कर देते हैं, पर उनका ये वार उन्हीं पे भारी पड़ गया था क्योंकि ये साइंस टीचर अब एक मॉन्स्टर बन चुका था। अब दोबारा उसे छोटा करने के चक्कर में जैसे ही principal दोबारा उस गन का इस्तेमाल करते हैं तो गलती से ये गन उन्हीं के ऊपर चल जाती है और इनका साइज इतना छोटा हो जाता है कि वो अब एक मक्खी पे भी बैठ सकते थे। इस सारे चक्कर में ये गन आकर गिरती है George और Harold के सामने, जो किसी तरह अपने इर्द गिर्द के साइंस टीचर के बनाए हुए टॉवर तोड़कर उस गन को उठाते हैं और अपने principal को वापस बड़ा करने की कोशिश करते हैं। पर इस सब में George का हाथ बड़ा हो जाता है और तभी उनके सामने वो साइंस टीचर भी अपनी गन लेने के लिए आ जाता है। छीना झपटी के दौरान वो गन चल जाती है साइंस टीचर के मुंह पे और उनका मुंह छोटू सा हो जाता है। एक बहुत बड़े जिस्म पे एक छोटा सा मुंह। उनकी इस लड़ाई के चक्कर में कोई बर्ड बड़ा हो जाता है तो स्कूल छोटा हो जाता है, किसी का घर छोटा हो जाता है तो कोई दरख्त बहुत बड़ा हो जाता है। इस सारे गुस्से में जल्दी से अब Harold वो गन उठाता है और सारी चीजें वापस से ठीक कर देता है, पर वो किसी एक को ठीक नहीं कर पाता और वो थे उनके principal, क्योंकि वो एक मक्खी के ऊपर बैठकर वहां से भाग चुके थे। इसी सब के दौरान यहाँ पे पुलिस आ जाती है और ये दोनों बच्चे किसी न किसी तरह अपने principal को लेकर अपने ट्री हाउस में आकर अब काफी परेशान थे। इतनी ज्यादा गड़बड़ी हो गई थी उनकी वजह से, उन्हें समझ नहीं आता उन्हें क्या करना चाहिए। बहुत सोच समझने के बाद वो डिसाइड करते हैं कि हम अपनी रिंग को तोड़ देंगे, जिसकी मदद से हम principal को hypnotize कर रहे थे। हर चीज पहले की तरह नॉर्मल हो जाएगी। तो क्या होगा, principal अगर उन्हें अलग अलग क्लास में बिठा देंगे, लेकिन वो अलग अलग क्लास में रहकर भी दोस्त रह सकते हैं और स्कूल के बाद एक साथ ही तो होंगे वो लोग। ऐसा सारा प्रॉमिस करने के बाद वो अपनी रिंग तोड़ देते हैं और सब कुछ वापस से ठीक हो जाता है। अगले दिन जब principal स्कूल में आते हैं तो उन्हें पता चलता है कि पिछले दिनों में उनकी एक दोस्त बन गई थी। अब उनकी तन्हाई भी क्योंकि दूर हो गई थी, इसीलिए उनकी आदतें भी काफी चेंज हो गई थी। वो अब उतने खड़ूस नहीं रहे थे, बल्कि अब तो वो कभी कभार हंस भी लिया करते थे और बच्चों के साथ भी अच्छे से रहने लग गए थे। इसीलिए George और Harold को भी अब उनसे ज्यादा मसले नहीं थे। अब हमें दिखाया जाता है कि principal और उनके दोस्त बैठे हुए डिनर कर रहे हैं एक जगह और उन्हें देखकर George और Harold दोनों ही बहुत खुश हैं। जबकि दूसरी तरफ अब हमें वो टर्बो टॉयलेट दिखाया जाता है जिसने पहले सब बच्चों की हंसी छीनी थी। कचरे में पड़ा हुआ वो एक्टिवेट हो जाता है और उसके पास पड़े हुए सारे छोटे छोटे टॉयलेट भी उसी के जैसे बन जाते और George और Harold पर हमला करने के लिए आ जाते हैं, क्योंकि उन्हीं की वजह से तो वो बड़ा टर्बो टॉयलेट खराब हुआ था, जहां अब इतने सारे टॉयलेट से इनकी जान कौन बचाता। अब कहानी में ट्विस्ट आता है और हम देखते हैं कि principal अभी भी चुटकी बजाने पर hypnotize हो सकता था। वो खुद ही अपने आप को hypnotize करने के लिए चुटकी बजाता है, अपने आप को कॉमिक बुक वाले superhero में बदलता है, यानी अपने आप को Captain Underpants बनाता है और इन दोनों को हवा में लेकर इन सारे टॉयलेट से बचाकर दूर आसमान में उड़ जाता है, जिन्हें दिखाते हुए ये कहानी यहाँ खत्म हो जाती है।